लाखों साल पुरानी बर्फ की मोटी चादर की गहराई में कुछ है जो चुपचाप बैठा है और इन चादरों को भेदते हुए बाहर आने की फ़िराक़ में है। नहीं नहीं, ये नहीं। इस बड़ी बर्फीली जगह के नीचे कई ज्वालामुखी हैं और हमारी काल्पनिक दुनिया में ये ज्वालामुखी जागने वाले हैं। क्या ये गर्म पिघलता लावा धरती की सतह को बर्बाद कर सकता है, या अंटार्कटिका की मोटी बर्फ इसे सब कुछ तबाह करने से पहले रोक लेगी? आप देख रहे हैं क्या हो अगर, और यह है क्या हो अगर अंटार्कटिका के सोते हुए ज्वालामुखी जाग जाएं। अंटार्कटिका हमारी धरती का सबसे ठंडा महाद्वीप है और यह काफी रहस्यमय भी है। जब तक 2013 में वैज्ञानिकों ने अचानक छोटे भूकंपों के दो समूहों की खोज नहीं की थी, हम ये भी नहीं जानते थे कि इसके नीचे सक्रिय ज्वालामुखी दफन है। और अब जब हमने अंटार्कटिका की बर्फ को भेद सकने वाले रेडार की मदद से देखा है, हम जान चुके हैं कि यहां की बर्फ के नीचे और कई ज्वालामुखी छुपे हैं। गिनती में बताएं तो 138। लेकिन ये तो केवल वो हैं जिनकी जानकारी हमारे पास है, और न जाने कितने ज्वालामुखी यहां सो रहे होंगे। और अगर अचानक ये ज्वालामुखी नींद से जाग जाते हैं तो ये किस तरह की तबाही हमारे लिए ला सकते हैं। ये बात इतनी भी चौंकाने वाली नहीं है कि ये भयानक आग उगलने वाले ज्वालामुखी इतने वक्त से अंटार्कटिका की बर्फ के नीचे दफन हैं। आखिरकार ज्वालामुखी तो हमारे ग्रह के बाहर भी आसानी से देखे जा सकते हैं। बृहस्पति के चांद आयो पर, शनि के चांद एनसेलेडस पर और हमारे पड़ोसी शुक्र पर भी ज्वालामुखी हैं। लेकिन हम वहां वक्त बर्बाद नहीं करेंगे। हमें पहले अपनी दुनिया को बचाना है। क्या आप जानते हैं कि एक ज्वालामुखी के फटने पर क्या होता है? आमतौर पर असल एक्शन शुरू हो पाने के पहले ही चेतावनियां मिल जाती हैं, जैसे कि भूकंप की लहरें उठना। इससे पता चलता है कि सतह के नीचे पिघले हुए पत्थर हैं। फिर लावा, राख और गर्म गैसें भी इसमें शरीक हो जाती हैं। ये कई तरह के हालातों और लावा के टाइप पर निर्भर करता है, लेकिन औसतन बाहर आने वाले लावा की रफ्तार 10 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। इससे भाग पाना आसान है, लेकिन एक बड़ा विस्फोट होने पर एक ज्वालामुखी से बेहद गर्म गैसें और राख निकलती है। साथ मिलकर ये पायरोक्लास्टिक क्लाउड नाम की एक चीज बनाती हैं। ये गर्म होता है, इतना गर्म कि यह तापमान 700 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है और ये 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बहता है। इनमें से किसी की भी चपेट में आने का मतलब होगा आपकी जिंदगी के दिन खत्म।
लेकिन अंटार्कटिका के ज्वालामुखियों की बात अलग है। ये बर्फ की ऐसी मोटी चादर के नीचे दफन है जो कहीं कहीं पर 4 किलोमीटर से भी ज्यादा मोटी है। हमें ज्वालामुखी से निकलने वाली गैस का सामना नहीं करना होगा, कम से कम एक विस्फोट होने पर तो नहीं। इससे निकलने वाली गर्मी से बर्फ के बड़े हिस्से पिघल जाएंगे, यानी पानी तेजी से बढ़ने लगेगा और यहां से चीजें बिगड़ने की शुरुआत होगी। ताजी पिघली बर्फ की वजह से बढ़ा पानी बर्फ को और तेजी से बहा कर ले जाएगा। अंटार्कटिका की बर्फ समुद्र की तरफ बढ़ने लगेगी। यहां से डोमिनो इफेक्ट की शुरुआत होगी। बर्फ के भार से ज्वालामुखी पर दबाव बना रहता है, जिससे ये स्थिर रहते हैं। लेकिन ये दबाव कम करते ही ज्वालामुखी में फुर्ती आ जाएगी और मैग्मा विस्फोट के जरिए बाहर आने लगेगा। अंटार्कटिका के केस में कुछ ज्वालामुखी फटने से सैकड़ों दूसरे ज्वालामुखी जाग जाएंगे और पूरा इलाका अस्थिर हो जाएगा। जैसे जैसे ज्वालामुखियों के ऊपरी हिस्सों में धमाके होते जाएंगे, पानी बढ़ता जाएगा, जिससे अंटार्कटिका की बर्फ के बड़े हिस्से समुद्र में खिसकते जाएंगे। यहां की बर्फ गर्म पानी की धारा से घिर जाएगी। एक तरफ तो हमें अंटार्कटिका के वो नजारे देखने को मिलेंगे जो अब तक बर्फ के नीचे छुपे थे, वहीं दूसरी तरफ ये बर्फ ऐसे ही हवा नहीं होगी, ये पिघलेगी। और अगर अंटार्कटिका की सारी बर्फ बह जाए तो दुनिया भर के समुद्र स्तर में लगभग 60 मीटर की बढ़त आएगी। समुद्र के बढ़ते स्तर से भयानक तूफान आएंगे, जिनकी गति धीमी होगी और बारिश बढ़ती जाएगी। हरिकेन और टाइफून धरती की सतह पर तबाही ला देंगे। तटीय इलाकों का जंगली जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा और खेती वाले इलाकों की मिट्टी नमक भरने से खराब हो जाएगी। तेज बाढ़ के चलते लाखों लोगों को तटीय इलाकों से दूर बसना होगा और अगर ये सारे ज्वालामुखी एक दिन के अंदर फटते हैं तो हमारे सामने हजारों मौतें होंगी और तूफान समुद्र की सतह पर तैर रही हर चीज को खत्म कर देगा। लेकिन चलिए एक सेकंड के लिए अंटार्कटिका पर वापस चलें। अब जब बर्फ पिघल चुकी है तो बहते मैग्मा का क्या होगा? अच्छी खबर यह है कि इससे धरती लावा से भरी दुनिया में नहीं बदलेगी। आखिरकार ये धमाके पानी के नीचे ही तो होंगे। ये गर्म मैग्मा अंटार्कटिका के ठंडे पानी से ठोस हो जाएगा और शायद इससे अंटार्कटिका की जमीन बिकने खरीदने लायक भी हो जाए। लेकिन चीजें यहां खत्म नहीं होती। जब ज्वालामुखी जमीन पर फटते हैं तो इनमें से carbon monoxide, methane, carbon dioxide और नाइट्रोजन जैसी गर्म गैसें निकलती हैं और इनके साथ आमतौर पर गर्म भाप भी होती है।
कुछ आंकड़ों के मुताबिक ज्वालामुखियों से हर साल 64 करोड़ 50 लाख टन CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। अगर अंटार्कटिका के ज्वालामुखियों में बहुत बड़े धमाके होते हैं तो ये बर्फ के बड़े हिस्सों को खोल देंगे, जिससे और भी कई जहरीली ग्रीन हाउस गैसें निकलने लगेंगी। जब अंटार्कटिका की सतह पर मौजूद ज्वालामुखियों में से एक माउंट ताकाहे 18,000 साल पहले फटा था, इससे निकले रसायनों ने ओजोन लेयर में एक होल बना दिया था। इस होल के चलते दक्षिणी हेमिस्फेयर में गर्मी बढ़ी थी और ग्लेशियर पिघलने लगे थे। इसी से आखिरी आइस एज खत्म हुई थी। अब जरा एक साथ सैकड़ों ज्वालामुखियों के फटने के बारे में सोचिए। यह हमारे ग्रह के लिए बहुत बुरा होने वाला है। लेकिन फिक्र ना करें, antarctica के ज्वालामुखी एक साथ नहीं फटेंगे। अगर ये जागना शुरू होते हैं तो कुछ भी हो पाने में दशकों का वक्त लगेगा। मुझे तो अब भी लगता है कि हमें हर चीज के लिए तैयार रहना चाहिए, यहां तक कि समुद्र का स्तर बढ़ जाने की स्थिति में पानी के अंदर रहने के लिए भी। जानने के लिए देखते रहें क्या हो अगर। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हफ्ते भर बेहतरीन वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।